हेलो ब्यूटीफुल पीपल, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों आज मैं फिर से एक वीडियो लेके आ गया हूं जहां पे मैं आपको मपुटो घुमाने वाला हूं। तो आज भी शुरुआत करेंगे हम यहीं से जहां से नॉर्मली मैं करता हूं। जैसे कि ये रोड है अवेनिदा दे अंगोला और हम पहुंच रहे हैं प्रासा 21 दे अक्टूबर। तो हम यहां से टर्न मार के पहुंचने वाले हैं एडुआर्डो मुनलैन, जो कि अल्तुमा ए कहा जाता है। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं। पिछली वीडियो में आपने जो बिलाल मस्जिद दिख रही है वो देखी ही होगी। तो अब हम यहाँ से आगे जाते हुए लेफ़्ट में टर्न मारेंगे। दोस्तों ये एरिए को कहा जाता है अल्तुमा ए, और यहाँ से जब हम लेफ़्ट टर्न मारेंगे उस रोड को कहा जाता है अवेन्यू दे एडुआर्डो मुनलैन। दोस्तों यहाँ पे एक अच्छा सा ब्यूटीफुल सा बड़ा सा एक स्टैचू है एडुआर्डो मुनलैन का, और ये एक फ्रीडम फाइटर थे और पहले प्रेसिडेंट थे यहाँ पे जो फिरलिमो है उनके। दोस्तों फिरलिमो यहाँ की एक सबसे बड़ी पार्टी है जो कि सबसे पहली पार्टी थी जिन्होंने इंडिपेंडेंस के लिए काफ़ी मशक्क़त की थी और उनके यह सबसे पहले प्रेसिडेंट बने थे। और इनके जो बर्थ डेट है उस डेट को यहाँ पे हीरोज़ डे के हिसाब से मनाया जाता है। और दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे जो स्टैचू है वो इस तरीके से है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जो मैं बात कर रहा था वो रोड है ये। तो हम आगे जाएंगे और दोस्तों ये जो रोड है मतलब ऐसा है कि मुझे 90s की याद दिलाता है जब हम लोग कंप्यूटर पर गेम खेलते थे। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको शॉप्स मिल जाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक शॉप्स भी मिल जाते हैं और फैशन वर्ल्ड नाम की भी कुछ शॉप्स है वो भी है। मतलब क्लोथ्स और इलेक्ट्रॉनिक शॉप्स आपको काफ़ी इस रोड पे मिल जाती है। और दोस्तों आप क्लीनिंग वगैरह तो देख ही सकते हो। तो मैं बता रहा था कि जब 90s में गेम खेलते थे उस तरीके के रोड लगते हैं। आपने शायद कभी खेला हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों जिस तरीके से हम जा रहे हैं, सबसे पहले अपने को लगेगा सीमाफ्रू। सीमाफ्रू पोर्चुगीज़ में कहा जाता है और इंग्लिश में कहते हैं इसे सिग्नल। तो फर्स्ट सिग्नल जो लगेगा वो राइट में जो टर्न लगेगा उसको कहते हैं अल्बर्टो लुथुतु, जो कि रोड हमने लास्ट वीडियो में देखा था। तो हम लोग इस पॉइंट पे पहुंच चुके हैं, लेकिन ग्रीन सिग्नल है तो हम आगे बढ़ते हैं और आगे जाके हम लोग राइट में टर्न मारेंगे। जो सेकंड सीमाफ्रू यानी कि सेकंड सिग्नल आएगा वहाँ से हम लोग राइट में टर्न मारेंगे। और ये जो रोड लगने वाला है दोस्तों, इस रोड का नाम है गेरा पॉपुलर।
जैसे कि आप मैप में देख पा रहे हो, हम लोग राइट में टर्न मारने वाले हैं और वहाँ से उतरेंगे नीचे। अभी नीचे उतरने का मतलब ये है क्योंकि वहाँ से जो ढलान है वो नीचे की तरफ है और उस नीचे वाले एरिया को भी बाशा कहा जाता है। बाशा यानी कि निचला पार्ट। तो काफ़ी इस तरीके से नाम वगैरह भी दिए हुए हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि सिग्नल अभी फ़िलहाल रेड है तो हम लोग खड़े हैं। तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर सकता हूं कि आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको पसंद आ रहा है, ताकि मुझे पता चले कि आपको अच्छा लग रहा है भी या नहीं, और इससे मुझे मोटिवेशन भी मिलेगा। तो चलो आगे बढ़ते हैं और हम चलते हैं गेरा पॉपुलर के रोड पे। हालांकि ये रोड काफ़ी बुरा, मतलब रोड काफ़ी ख़राब है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे गड्ढे वगैरह है। तो जनरली मैं ये प्रेफर नहीं करता हूँ, लेकिन यहाँ पे अभी कुछ काम चल रहा है और रोड को मरम्मत का भी काम हो रहा है। लेफ़्ट में जो आप देख रहे हो ऑरेंज, वो मूवी टेल की एक बड़ी सी बिल्डिंग है। मूवी टेल यहाँ पे टेलीफोन जो आप सिम कार्ड बोलते हैं वो आपको वहाँ से मिल सकता है। फ़िलहाल की कंडीशन में मूवी टेल अच्छा माना जा सकता है क्योंकि उनके रेट्स थोड़े अच्छे हैं, वरना सिम कार्ड के मामले में मापुटो में थोड़ा सब कुछ महंगा ही है। तो ठीक है, आप प्रेफर कर सकते हो मूवी टेल को। अब जब हम ये सीमाफ्रू पे पहुंच गए हैं, यानी कि ये सिग्नल पे पहुंच गए हैं, ये जो आप जो रोड देख रहे हो वो है 24 दे जूलियो। आपने दूसरे मेरे वीडियोस में देखा होगा जो कि हम लोग 24 जूलियो पे भी पास हुए थे। तो ये वही रोड है, लेकिन हम लोग सीधा सीधा जाएंगे और फिर वहाँ से लेफ़्ट करेंगे। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, आप प्लीज़ उसको चेकआउट ज़रूर कीजिए क्योंकि उस प्लेलिस्ट में सारे ऐसे ही वीडियो है जहाँ पे आप डायरेक्टली मपुटो देख पाते हो मेरी बाइक पे। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा एरिया माना जाता है, यहाँ पे काफ़ी इंडियंस और पाकिस्तानी आपको मिलेंगे और यहाँ पे यही रोड पे आगे जाने पे आपको हिंदू समाज का टेम्पल भी मिलता है। तो आज तो हम वहाँ तक नहीं जाने वाले हैं, लेकिन वहाँ पे है और साथ ही साथ आगे मस्जिद भी है। तो यहाँ पे बहुत सारे हिंदू मुसलमान रहते हैं और आपको यहाँ पे इंडियन जैसा थोड़ा बहुत भी फील होता है। यहाँ के लोग इंडियंस को मुइये कहते हैं। अभी उनकी भाषा में मुइये का मतलब शायद ये है कि इंडियंस। तो ठीक है। तो दोस्तों अगर हम आप लोग यहाँ पे आते हो तो आपको थोड़ा बहुत सावचेती तो रखना ही है, यानी कि गाड़ियों में नहीं, लेकिन रोड पे अगर आप चल के जा रहे हो वगैरह तभी। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो रोड का काम मैं बता रहा था वो चल रहा है। तो अच्छी बात है, फ़िलहाल इसे अच्छा करने जा रहे हैं ये लोग। तो बहुत मेन रोड है तो उस हिसाब से इसको तो बहुत पहले ही ठीक करवा देना चाहिए था।
तो दोस्तों ये राइट हैंड साइड में ही एक, हालांकि यहाँ से दिख नहीं रहा है, लेकिन वहीं पे जो बिल्डिंग दिख रही है वहीं पे है हिंदू समाज का मंदिर। और हम लोग अब जाएंगे लेफ़्ट में, क्योंकि ये जो अब रोड लगने वाला है वो यही है जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था, जिसका नाम था अवेन्यू दे हो ची मिन, जो कि जय अम्बे की शॉप थी। वहाँ से सीधा सीधा निकलेंगे तो ये रोड आएगा और यहाँ से सीधा जाएंगे तो ये हो ची मिन का रोड आ गया। लेकिन दोस्तों जाते जाते मैं बता दूं, इस एरिया में अगर आपको घर रेंट पे चाहिए तो मिनिमम 25,000 मेडिकाश से ऊपर ही मिलेगा, इससे कम में आपको घर मिलना थोड़ा मुश्किल है। तो it's okay दोस्तों। तो दोस्तों ठीक है, आज की वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है तो हम यहीं पे फुल स्टॉप लगाएंगे। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताना मत भूलिएगा कि आपको कैसी लगी वीडियो और इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों मैं हूं अमित चावड़ा, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, नमस्ते। हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye, take care.